हेलो फ्रेंड्स, अगर आप अपना राशन कार्ड बनवाना चाहते हो तो आपको राशन कार्ड बनवाने के लिए किसी भी साइबर कैफे या फिर जनसेवा केंद्र पर जाने की जरूरत नहीं है। आप अपने घर बैठे मोबाइल या कंप्यूटर से खुद से ही अपना राशन कार्ड बना सकते हैं। तो आज की इस video में आपको लाइव प्रूफ बताने वाला हूं कि आप अपने घर बैठे मोबाइल या कंप्यूटर से अपना राशन कार्ड कैसे बना सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और साथ ही साथ इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते mobile की स्क्रीन पर। नया राशन कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल फोन या कंप्यूटर में किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं मोबाइल फोन में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर सर्च बार में टाइप करेंगे एन एफ एस ए। टाइप करने के बाद सर्च करेंगे। सर्च करते ही आपके सामने पहले नंबर की वेबसाइट आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं N F S A dot G O V dot in. सबसे पहले इस लिंक पर क्लिक करेंगे। लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और आप नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल पर आ जाएंगे। और इस पोर्टल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पोर्टल पर आ सकते हैं। अब यहाँ पर नया राशन कार्ड बनाने के लिए ऊपर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साइन इन एंड रजिस्टर, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिल जाता है पब्लिक लॉगिन, इस पर क्लिक करेंगे। पब्लिक लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। अकाउंट क्रिएट करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है new user sign up here, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और आपके सामने एक फॉर्म निकल कर आ जाएगा। अब यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करने के लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑप्शन देखने को मिल जाता है फर्स्ट नेम, जो भी आपका फर्स्ट नेम है उसको यहाँ पर टाइप कर लेंगे। नीचे आपको ऑप्शन जाता है लास्ट नेम, अगर आपका कोई भी लास्ट नेम है तो उसको यहाँ पर फिल कर लेंगे और अगर आपका कोई भी लास्ट नेम नहीं है तो इस ऑप्शन को खाली छोड़ देंगे। इसके नीचे आप देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कैलेंडर ओपन होकर आ जाएगा। इस कैलेंडर में से अपनी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे ऑप्शन आता है जेंडर, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ से जेंडर को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके नीचे आप देख सकते हैं लॉगिन आईडी, आप जिसके भी नाम से अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं उसका यहाँ पर यूनिक नेम टाइप कर लेंगे और पीछे आप कोई भी नंबर टाइप कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर यूनिक नेम टाइप कर लेता हूँ। यूजर नेम को टाइप करने के बाद चेक यूजर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। चेक यूजर पर क्लिक करते ही ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर राइट का चिन्ह आ चुका है, यानी कि ये यूजर नेम अवेलेबल है। इसके नीचे आप देख सकते हैं पासवर्ड, जो भी आप पासवर्ड को क्रिएट करना चाहते हैं उसको यहाँ पे टाइप कर लेंगे। इसके नीचे आप देख सकते हैं कंफर्म पासवर्ड, जो भी आपने ऊपर पासवर्ड को टाइप किया उसको नीचे टाइप करके कंफर्म कर लेंगे। नीचे वैलिडेशन मोड ऑलरेडी सिलेक्ट है, इसके नीचे जो भी आधार नंबर है उसको यहाँ पर टाइप कर लेंगे। आधार नंबर को टाइप करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं मोबाइल नंबर, जो भी आपके पास मोबाइल नंबर अवेलेबल है उसको यहाँ पे टाइप कर लेंगे। नीचे जो भी ईमेल आईडी अवेलेबल है उसको नीचे टाइप कर लेंगे। इसके नीचे आप देख सकते हैं स्टेट, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आपका स्टेट है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद नीचे ऑप्शन जाता है डिस्ट्रिक्ट, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट ओपन होकर आ जाएगी।
अब इनमें से जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद नीचे ऑप्शन जाता है तहसील, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आपकी तहसील है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे ऑप्शन जाता है विलेज टाउन, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आपके गांव का नाम है या फिर कस्बे का नाम है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। विलेज या टाउन का नाम टाइप करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं एड्रेस फर्स्ट लाइन, जो भी आपका एड्रेस है उसको यहाँ पे टाइप कर लेंगे। और अगर आपका इस लाइन में पूरा एड्रेस नहीं आता तो एड्रेस टू में यहाँ पर फिल कर लेंगे। इसके बाद नीचे आप देख सकते हैं पिन, यानी कि जो भी आपकी एरिया का पिन कोड है उसको यहाँ पे टाइप कर लेंगे। इसके नीचे आपको कैप्चा कोड देखने को मिल जाता है। आपको जिस तरीके से कैप्चा कोड दिख रहा है उसी तरीके से आपको नीचे कैप्चा कोड को टाइप कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्स माइनस जीरो, यानी कि यहाँ पर टोटल मिला के टाइप कर लेंगे। कैप्चा कोड को फिल करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं रिमार्क्स, अगर आप कोई भी रिमार्क्स यहाँ पर टाइप करना चाहते हैं तो टाइप कर सकते हैं, अन्यथा ये ऑप्शनल है, इसे आप खाली भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद अब यहाँ पर I agree के बटन पर क्लिक करेंगे, नीचे I agree के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अब यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा। अब यहाँ पर ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ओके के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर हम थोड़ी देर वेट करेंगे। वेट करने के बाद जो भी आपने आधार नंबर को टाइप किया तो उस आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर टाइप कर लेंगे। ओटीपी को टाइप करने के बाद सबमिट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने फिर से एक पॉपअप आएगा। अब यहाँ पर फिर से ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर हम थोड़ी देर वेट करेंगे। वेट करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन कंप्लीट सक्सेसफुली, यानी कि जो भी आपका अकाउंट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पर ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ओके के ऑप्शन पर क्लिक करते ही अब यहाँ पर आप फिर से लॉगिन के पेज पर आएंगे। लॉगिन के पेज पर आने के बाद जो भी आपने यूनिक यूजर नेम टाइप किया था वो यहाँ पर टाइप कर लेंगे। नीचे जो भी आपने पासवर्ड को क्रिएट किया था उसको यहाँ पर टाइप कर लेंगे। और इसके नीचे आपको कैप्चा कोड देखने को मिल जाता है। आपको जिस तरीके से कैप्चा कोड दिख रहा है उसी तरीके से आपको नीचे कैप्चा कोड को फिल कर लेना है। फिल करने के बाद अब यहाँ पर साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम थोड़ी देर वेट करेंगे। वेट करते ही आप इस वेबसाइट में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर नया राशन कार्ड बनाने के लिए आपको थ्री लाइन का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑप्शन देखने को मिल जाता है कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शन निकल कर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन देखने को मिल जाता है न्यू रजिस्ट्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे। न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने जनरल डिटेल्स का पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलेक्ट your state, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आपका स्टेट है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका राशन कार्ड कितने स्टेप में बन जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ आठ स्टेप में आपका राशन कार्ड बन जाएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले स्टेप मिल जाता है जनरल डिटेल्स। नीचे जो भी आपकी जनरल डिटेल्स है उसको यहाँ पर सही तरीके से फिल कर लेंगे। जनरल डिटेल्स को फिल करने के बाद अब यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आप सेकंड स्टेप के पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड स्टेप में जो भी आपका एड्रेस है उसको यहाँ पर सही तरीके से फिल कर लेंगे। सेकंड स्टेप को फिल करने के बाद जो भी आपका थर्ड स्टेप है उसमें जो भी आपकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन है उसको यहाँ पर फिल कर लेंगे।
एडिशनल इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद जो भी आरसी मेंबर है, यानी कि जो भी आपके घर में मेंबर हैं, उनकी डिटेल्स को फिल कर लेंगे। इसके बाद आरसी इंक्लोजर्स की डिटेल्स को फिल कर लेंगे। इसके नीचे आप देख सकते हैं एनएफएसए क्राइटेरिया, जो भी एनएफएसए क्राइटेरिया है उसको यहाँ पर फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं फिनिश, यानी कि ये सारी डिटेल्स को फिल करने के बाद जो भी आपका राशन कार्ड का ऑनलाइन फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आपके सामने एक टोकन नंबर जनरेट होकर आ जाएगा। उस टोकन नंबर को कहीं सुरक्षित तरीके से नोट कर लेंगे या फिर उसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, क्योंकि इसी टोकन नंबर से आप अपने एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप पता करना चाहते हैं कि आपके राशन कार्ड का एप्लीकेशन एक्सेप्ट हुआ है, रिजेक्ट हुआ है, ये पता करने के लिए ऊपर स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर थ्री लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद रजिस्ट्रेशन स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही जो भी आपने टोकन नंबर को नोट किया था उस टोकन नंबर को यहाँ पर सर्च एक्सप्रेशन के ऑप्शन में फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद सर्च नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करते ही जो भी आपका एप्लीकेशन है उसकी सारी डिटेल्स आ जाएगी। वहां पर आप पता कर सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हुआ है या फिर एक्सेप्ट हुआ है। तो इस तरीके से आप अपने घर बैठे मोबाइल या कंप्यूटर से राशन कार्ड को बना सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।